नमस्कार, आप सभी का against CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना आयोग के आदेश के बावजूद अगर लोक सूचना पदाधिकारी सही सूचना नहीं देते हैं, भ्रमित सूचना देते हैं, झूठी सूचना देते हैं, तो इसके खिलाफ किन किन धाराओं में FIR दर्ज करवाई जा सकती है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे rti से संबंधित against CORRUPTION भ्रष्टाचार से संबंधित जानकारी आप लोगों को शीघ्र उपलब्ध करवाई जा सके तथा आप लोग भी उसके खिलाफ आवाज़ उठाकर भारत को भ्रष्टाचार से मुक्त करवाने में योगदान कर सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। चलिए देखें, मैंने एक बाद में सूचना आयोग में सुनवाई की थी जिसमें आदेश प्राप्त किया गया था कि सही सूचना देने के लिए, इसके बावजूद भी मुझे सूचना नहीं दी गई, जिसमें मैंने FIR दर्ज करवाने के लिए एक आवेदन पुलिस अधीक्षक को भी भेजा था। देखें, सेवा में प्रथम अपीली प्राधिकार सूचना का अधिकार सह पुलिस अधीक्षक नवगछिया भागलपुर बिहार, विषय राज्य सूचना आयोग के वाद संख्या इतना के ज्ञापांक इतना दिनांक इतना के आदेश के बावजूद लोक सूचना पदाधिकारी ओपी भवानीपुर द्वारा सही सूचना न देकर पुनः भ्रमित झूठी सूचना देने पर दोषी के विरुद्ध कार्रवाई करने के संबंध में। महाशय, मैं अपना पूरा नाम और पता लिखा हूँ। पहला ज्ञापांक कितना दिनांक कितना से आयोग के दिनांक कितना के आदेश के बावजूद मुझे सही वांछित सूचना नहीं दी गई। दूसरा, लोक सूचना पदाधिकारी सह ओपी अध्यक्ष भवानीपुर बिहपुर द्वारा एक वर्ष छः माह विलंब से पुनः ज्ञापांक इतना दिनांक इतना से भ्रमित झूठी सूचना उपलब्ध कराई गई है, जिसकी छाया प्रति संलग्न है। पुनः ज्ञापांक इतना दिनांक इतना में भी झूठी वर्ष 2019 की सूचना दी गई है। एसपी कार्यालय के ज्ञापांक इतना और इतना है। तीसरा, ऐसी स्थिति में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 20(1 के तहत दोषी पर पच्चीस हजार रुपये का आर्थिक दंड लगवाने की सिफारिश की जाए एवं धारा 20(2 के तहत दोषी पर विभागीय कार्रवाई के लिए सिफारिश भी की जाए। चौथा, धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुझे हुए आर्थिक क्षति के लिए मुआवजा भी दिलाने के लिए सिफारिश करने की कृपा की जाए एवं दोषी पर भ्रमित झूठी जानकारी देने, RTI एक्ट धारा सात आठ का उल्लंघन पर भारतीय दंड संहिता की धारा के तहत FIR दर्ज होना चाहिए। ऐसी स्थिति में भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ छियासठ ए, एक सौ सड़सठ, चार सौ बीस, चार सौ अड़सठ और चार सौ इकहत्तर के तहत दोषी पर FIR दर्ज करवाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर, अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं। जो आदेश हुआ है सूचना आयोग का वो लगा देंगे। जो भी आपको अनुलग्नक करना है सभी को स्वअभिप्रमाणित कर आप प्रथम अपीलीय प्राधिकार या वरिष्ठ पदाधिकारी के समक्ष आवेदन देकर दोषी पर FIR दर्ज करवा सकते हैं। जय हिंद।